Hello and welcome back to my YouTube channel investment memory. Friend देखिए, मार्केट में बहुत सारा ऐसे स्टॉक है जिसके बारे में शायद आपको पता होगा, अगर पता भी है तो शायद उसका डिटेल्स में पता नहीं है। तो आज मैं एक ऐसा इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहा हूँ जो एथर जैसे बड़ा इलेक्ट्रिक कंपनी में जो इलेक्ट्रिक स्कूटी बना रहा है, ओला इलेक्ट्रिक स्कूटी बना रहा है, महिंद्रा इलेक्ट्रिक स्कूटी बना रहा है, रॉयल इनफील्ड, उसके साथ साथ जितना भी बड़ा ब्रांड है सबसे ज़्यादा भूमिका है इस कंपनी का, क्योंकि ये कंपनी जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करता है हर वो ई वी सेक्टर या फिर नॉन ई वी सेक्टर में जो है अपना प्रोडक्ट सेल कर रहा है और इंडिया में नहीं, इंडिया का बाहर भी सेल कर रहा है। तो फिर आज मैं बात करने जा रहा हूँ gabriel india limited कंपनी के बारे में, जो आनंद ग्रुप कंपनी का ही एक कंपनी है, मुख्य कंपनी आप कह सकते हैं gabriel india. अब ये कंपनी जो है एक ट्रस्टेड कंपनी है, जितना भी ओ ई एम यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट बनाता है उसमें से एक ट्रस्टेड कंपनी है। ये कंपनी सस्पेंसर मैन्युफैक्चर करता है, साथ ही साथ जो है ये कंपनी और भी बहुत सारा प्रोडक्ट है जो मैन्युफैक्चर करता है एंड आफ्टर मार्केट में बहुत सारा डील के साथ ये सेल कर रहा है प्रोडक्ट को। इंडिया के साथ साथ इंडिया के बाहर भी अपना बिजनेस कर रहा है और अच्छा खासा ये रेवेन्यू जनरेट कर रहा है और इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करिए। देखिए ये जो कंपनी है ई एम ई कस्टमर जो है फिफ्टीन प्लस है, ओरिजिनल इक्विपमेंट कस्टमर फिफ्टीन plus है। आगे चल के आपको समझ में आएगा किस तरह का कस्टमर है। और ये two wheelers, three wheelers, four wheelers, electric vehicles, non electric vehicles हर वो इंडस्ट्री में जुड़ा हुआ है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं पैसेंजर कार में भी है, ये कमर्शियल व्हीकल्स में है, रेलवे में है, साथ ही साथ आफ्टर मार्केट में भी इसका काम हो रहा है। ओके, कंपनी का अगर प्रोडक्ट का बात किया जाए तो कुछ इस तरह का प्रोडक्ट है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सस्पेंसर ये प्रोडक्ट है। ओके, और यही प्रोडक्ट जो है ये मैन्युफैक्चर कर रहा है एंड मार्केट में सेल कर रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ओके, अगर बात किया जाए आफ्टर मार्केट का तो और भी बहुत सारा प्रोडक्ट है, जैसे कि देख पा रहे हैं आफ्टर मार्केट में और भी बहुत सारा प्रोडक्ट है, जैसे टायर एंड ट्यूब भी है मैन्युफैक्चर कर रहा है, रिंग भी है इसका। इसका अलावा जो है बहुत सारा जो केमिकल वगैरह होता है कार वॉश करने का, ओके, तो इस तरह का केमिकल वगैरह भी जो है मैन्युफैक्चर कर रहा है। ठीक है, तो इस तरह का कंपनी को अब लॉन्ग टाइम के लिए जो है एक अच्छा खासा बेनिफिट दे सकता है अगर रखे तो। ओके, कंपनी का जो कस्टमर है बहुत ही दिग्गज कस्टमर है। देखिए यहाँ पर जो इसका कस्टमर है, यहाँ पर ऑल में कस्टमर दिखा दे रहा हूँ एक बार में, अशोक लेलैंड तो है ही, एथर, ये एक बहुत बड़ा इलेक्ट्रिक कंपनी है जो इलेक्ट्रिक स्कूटी मैन्युफैक्चर करता है और बहुत सारा मॉडल मार्केट में इसका आ भी गया है, तो ये इसका कस्टमर है। अतुल है, बजाज है, इस तरह का और भी दिग्गज कस्टमर है। और यहाँ पर देखिए महिंद्रा इलेक्ट्रिक के साथ साथ ओला इलेक्ट्रिक्स भी इसके साथ है। तो फ्यूचर में जितना भी ई वी व्हीकल्स आएगा इसमें लेकिन अच्छा खासा आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बहुत सारा कस्टमर है। इंडिया रेलवे भी इसमें है, ठीक है, रॉयल इनफील्ड भी है, जैसे कि देख पा रहे हैं। तो कस्टमर के मामले में एक स्ट्रॉन्ग कस्टमर बेस बना के रखा है कंपनी। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसका कुछ की पॉइंट का। फिर देखिए ये जो कंपनी है Gabriel India limited, Gabriel India limited Anand group का कंपनी है। फॉर्मली जो है ये कंपनी नाइनटीन सिक्सटी वन में जो है ये सिंगल प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करता है और इसका बाद से जो है अच्छा खासा यहाँ पर जो है मार्केट ये गेन किया है, ठीक है। जो ट्रस्टेड कंपनी है। देखिए इस कंपनी का जो प्रोडक्ट है, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं जो प्रोडक्ट वगैरह है ये मैन्युफैक्चर करता है, यहाँ से जो है रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। जैसे टू एंड थ्री व्हीलर से सिक्सटी फाइव परसेंट का रेवेन्यू सबसे ज़्यादा जनरेट कर रहा है। यहाँ पर जो पैसेंजर व्हीकल्स है ट्वेंटी टू परसेंट का रेवेन्यू, कमर्शियल से इलेवन परसेंट का एंड अदर बिजनेस से टू परसेंट का। अगर बात किया जाए यहाँ पर चैलेंज मिक्स का, तो यहाँ पर ओरिजिनल इक्विपमेंट जो है एट्टी वन परसेंट का है, रिप्लेसमेंट फिफ्टीन परसेंट एंड export में फोर परसेंट है। देखिए यहाँ पर जो मार्केट शेयर है ट्वेंटी फाइव परसेंट का जो मार्केट शेयर है ये two wheelers and three wheelers का है, twenty three percent passenger vehicles, commercial vehicles and railway में eighty five percent and after market में जो है चालीस परसेंट का जो है यहाँ पर मार्केट शेयर है कंपनी। कंपनी का जो मैन्युफैक्चर फैसिलिटीज है वो सेवन है, जैसे कि देख पा रहे हैं हरियाणा, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, अरुणाचल, हिमाचल प्रदेश, गुजरात एंड महाराष्ट्र में। Distributorship seven hundred plus dealers and twenty thousand plus retailers है इंडिया में, जो है एक बहुत बड़ा साइन है। कंपनी का तो क्लाइंट तो ओ एम जी क्लाइंट है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा था, बड़ा दिग्गज ब्रांड है इसके साथ जुड़ा हुआ, जो आगे चल के आपको अच्छा खासा रिटर्न देगा ये कंपनी। क्लाइंट का अगर बात किया जाए तो क्लाइंट में देखिए ये कंपनी जो है फाइव जो इसका क्लाइंट है जिससे सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, तो इसके पास टॉप फाइव कस्टमर है जहां से फिफ्टी परसेंट का ये रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, ठीक है। साथ ही साथ टू व्हीलर से जो है यहाँ पर जैसे कि देख पर इसका रेवेन्यू सिक्सटी सेवन परसेंट का आ रहा है, पैसेंजर्स कार से ट्वेंटी टू, कमर्शियल व्हीकल से इलेवन परसेंट। तो सबसे ज़्यादा जो है टू व्हीलर से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। एक्सपोर्ट का अगर बात किया जाए तो ये कंपनी जो है अपने प्रोडक्ट एक्सपोर्ट भी कर रहा है और जहां से ये अर्न कर रहा है सेवेंटी परसेंट का revenue for O E M original equipment product से जो है सेवेंटी परसेंट का रेवेन्यू जनरेट कर रहा है एंड थर्टी परसेंट जो है आफ्टर मार्केट से जो है रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो देखिए एशिया से जो है पच्चीस परसेंट का एक्सपोर्ट रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, following by following by Europe, Africa and others country. ये कंपनी जो है फोकस कर रहा है इसका जो परसेंटेज है आफ्टर मार्केट का इस इंक्रीज करने का इस तरह का कंट्री जैसे Latin America, Africa and South America का, ठीक है। इसके पास रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है जो तीन है और जो बहुत ही बढ़िया बात है कंपनी का। देखिए टेक्निकल कोलैबोरेशन का अगर बात करें तो ये जो है टेक्निकल कोलैबोरेशन किसके साथ किया है, यामाहा मोटर्स हाइड्रोलिक सिस्टम्स, इसके साथ जो जापान का कंपनी है इसके साथ जो है अपना टेक्निकल पार्टनरशिप किया है, इसके टेक्निकल कोलैबोरेशन किया है। इसके अलावा के वाई बी कॉर्पोरेशन जो जापान का ही एक कंपनी है, इसके अलावा कोनी बी वी जो नीदरलैंड का कंपनी है, तो इस तरह का जो कंपनी है इसके साथ टेक्निकल कोलैबोरेशन किया हुआ है ये कंपनी का। अब ये कंपनी जो है फोकस कर रहा है five socks manufacture in the world, जो बहुत ही बड़ा बात है। साथ ही साथ ये कंपनी डोमेस्टिक के साथ साथ एक्सपोर्ट में जो है अपना प्रोडक्ट इंक्रीज करने का कोशिश कर रहे है, तो इसके ऊपर ज़्यादा ये कंपनी का फोकस है। अब बात करते हैं इसका फाइनेंशियल रिजल्ट का। फिर अगर इसका मार्केट कैप का बात करें two thousand six hundred twenty seven का मार्केट कैप है, करंट प्राइस one hundred eighty three है, बहुत ही कम में मिल रहा है। अगर हाई का बात करें तो एक साल में जो है दो सौ एक तक हाई देखने को मिला है एंड इसका जो लो है एक सौ दो है। अगर स्टॉक पी की बात करें इक्कीस पॉइंट पाँच है, बुक वैल्यू जो है सत्तावन पॉइंट एक है, कंपनी डिविडेंड भी दे रहा है zero point eight five percent का। आर ओ सी जो है seventeen percent, R O E जो है twelve percent, face value one है। अगर डेट का बात करें तो डेट जो है यहाँ पर ट्वेल्व है, रेवेन्यू जो है यहाँ पर एट हंड्रेड फाइव है, तो ये एक डेट फ्री कंपनी है। Debt to profit zero point thirteen है। अगर यहाँ पर बात करें नंबर ऑफ इक्विटी शेयर तो यहाँ पर जैसे देख पा रहे चौदह पॉइंट चार परसेंट। देखिए थ्री ईयर में इसने लेकिन रिटर्न बहुत ही कम दिया है, तेरह परसेंट का सिर्फ रिटर्न थ्री ईयर में देखने को मिला, लेकिन सिक्स मंथ में चालीस परसेंट का रिटर्न दिया है और बहुत जल्द जो है ये रिटर्न चेंज होगा, अच्छा खासा रिटर्न देगा। और भी देखिए इसका जो नेट प्रॉफिट है क्वार्टर में छत्तीस पॉइंट छह का नेट प्रॉफिट है, प्रॉफिट ग्रोथ जो है पैंतीस परसेंट, सेल ग्रोथ जो है तीस परसेंट देखने को मिला है। Earning per share eight point five zero है, वॉल्यूम जो है one lakh seventy six thousand का वॉल्यूम है, जो बहुत ही बड़ा फिगर है। Current liabilities six hundred thirty three and current asset one thousand twenty two, तो लाइबिलिटीज का हिसाब से एसिड इसके पास ज़्यादा है, total asset one thousand four hundred ninety three है। एंड इसका जो प्योर रिस्क स्कोर है नौ में से आठ है, यानी कि कंपनी का जो स्कोर है ये लेकिन आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है प्योर रिस्क स्कोर फाइनेंस का। तो कंपनी का फाइनेंस स्ट्रांग है नो डाउट। इस तरह का कंपनी को अगर आप अपना पोर्टफोलियो में रखते हैं तो आज नहीं तो कल ये आपको एक अच्छा बेनिफिट देगा ही देगा, ओके, क्योंकि इसका काम आपको समझ में आ गया। अब कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो जान लेते हैं इस कंपनी के बारे में। कंपनी का अगर मैक्स का बात करें तो ये जो कंपनी है gabriel india limited, इसका अगर मैक्स का बात किया जाए यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये कंपनी का जो है दो हज़ार पाँच में सिर्फ ten point forty four rupees का इसका वैल्यू था।
लेकिन धीरे धीरे अपना वैल्यू ड्रॉप भी हुआ है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे तीन रुपया तक आया था दो हज़ार आठ नौ में, फिर जो है यहाँ पर अप हुआ है, फिर डाउन हुआ है, लेकिन दो हज़ार तेरह का बाद इसमें एक बूम साइन देखने को मिला है और ये जो है अभी तक का आठ सौ परसेंट का ये जो है रिटर्न दिया है। देखिए ये जो कंपनी है इसका अगर फोरकास्ट का बात करें तो यहाँ पर बोल रहा है हंड्रेड परसेंट बाय करने के लिए, जो बहुत ही बड़ा एक सिग्नल है कंपनी का। अगर इसका फाइनेंस का बात करें तो फाइनेंस का मामले में इसका जो फिगर है, इसका जो यहाँ पर रेवेन्यू है वो देख लेते हैं। देखिए इसका जो टोटल रेवेन्यू है दो हज़ार बीस में एक हज़ार आठ सौ उन्यासी, दो हज़ार इक्कीस में एक हज़ार सात सौ उन्नीस, दो हज़ार बाईस में दो हज़ार तीन सौ अट्ठावन और अभी जो है दो हज़ार आठ सौ चालीस में चल रहा है। तो कंपनी का रेवेन्यू लेकिन आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। नेट इनकम यहाँ से समझ में आता है कंपनी का ग्रोथ कितना हो रहा है। तो देखिए दो हज़ार बीस में चौरासी का फिगर था, दो हज़ार बाईस में यहाँ पर जो है ड्रॉप हुआ और साठ में आया, फिर जो है इंक्रीज हुआ नवासी दो हज़ार बाईस में, उसके बाद जो है यहाँ पर एक सौ बाईस का फिगर देखने को मिल रहा है। ठीक है, इसके अलावा अगर बात किया जाए फ्रेंड इस कंपनी का कैश फ्लो का, तो कैश फ्लो के मामले में यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं कंपनी लेकिन अभी पॉजिटिव में चल रही है। एक टाइम नेगेटिव में था, उन्नीस बीस नेगेटिव था, लेकिन इक्कीस के बाद से इसका कैश फ्लो पॉजिटिव है, जो एक गुड साइन है कंपनी का। शेयर होल्डिंग का अगर बात किया जाए फ्रेंड तो देखिए ये जो कंपनी है इसका अगर शेयर होल्डिंग का बात करें सबसे ज़्यादा शेयर किसके पास है, प्रमोटर के पास है सबसे ज़्यादा शेयर, जैसे कि देख पा रहे हैं, और कोई भी प्लेज नहीं है। यहाँ पर म्यूचुअल फंड भी है नाइन पॉइंट फाइव जीरो, यहाँ पर domestic investor one point seven five, foreign investor two point five five and यहाँ पर रिटेलर जो thirty one point twenty one percent का है। कंपनी का अगर डिविडेंड का बात किया जाए तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कंपनी डिविडेंड कैसा दिया है। तो देखिए कंपनी लेकिन डिविडेंड दिया है, ओके। अगर और भी देखें यहाँ पर देखिए पंद्रह में भी डिविडेंड दिया है, तेरह में भी डिविडेंड दिया है, ओके, दस में भी डिविडेंड दिया है, ओके। तो कंपनी देखिए दस से जो डिविडेंड दिया है, हर साल डिविडेंड दिया है कंपनी और अच्छा खासा डिविडेंड जो है देखने को मिल रहा है। फिर देखिए इस कंपनी के अगर परफॉर्मेंस का बात करें तो एवरेज परफॉर्मेंस है। अगर वैल्यूएशन का बात करें तो वैल्यूएशन हाई है, ग्रोथ जो है लो है, यहाँ पे जो प्रॉफिट हाई है, एंट्री पॉइंट एवरेज है और इसके ऊपर कोई भी सर्विलेंस नहीं है। देखिए फिर मैं तो यही कहूँगा ये जो कंपनी है gabriel india limited, तो ये gabriel india limited में आप जरूर फोकस करें। कंपनी का जो काम है ये वन काम है और कंपनी जिस तरह का क्लाइंट के साथ, जिस तरह का कस्टमर के साथ जुड़ा हुआ है, आपको जो है नो डाउट लॉन्ग टाइम अगर आप विजन लेके चलते हैं तो ये जो वन हंड्रेड एटी टू रुपीज़ है ये आपको कम से कम पाँच सौ छः सौ तक तो देखने को ही मिलेगा दो हज़ार चौबीस के अंदर। लेकिन दो हज़ार पच्चीस का इसका टारगेट रखिए तो एक स्ट्रॉन्ग साइन आपको देखने को मिल सकता है। सो फ्रेंड कोई भी स्टॉक में निवेश करने से पहले आप अपना ब्रोकर एंड एडवाइजर के साथ बात करें, फिर जो है निवेश करें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हुए एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and investment memory channel को सब्सक्राइब जरूर करके जाइए।